हेलो दोस्तों, मैं Ashish स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel physical education material point में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं S-VYASA UNIVERSITY के बीएससी इन योगा कोर्स के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते होंगे कि S-VYASA UNIVERSITY इंडिया की one of the best university है जो योगा से रिलेटेड कोर्सेज कराती है। दोस्तों इस यूनिवर्सिटी के अंदर आपको रेगुलर सर्टिफिकेशन कोर्स देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि दोस्तों मंथली लगभग सात से दस कोर्स इसके अंदर रेगुलर चलते हैं, जिसके अंदर आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराए जाते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको योगा से रिलेटेड काफ़ी सारे कोर्सेज को अवेलेबल होते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि बीएससी इन योगा कोर्स की क्या पूरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और उसका पूरा Admission Process के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि मैं आपको S-VYASA UNIVERSITY की ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर आया हूँ और मैं आपको यहाँ से इसकी पूरी डिटेल दिखाऊंगा कि क्या पूरी इसकी Admission Process है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और क्या-क्या इसका पूरा का पूरा शेड्यूल रहने वाला है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि bachelor of science यानी योगा के अंदर आपको क्या-क्या प्रोवाइड करा जाता है, यानी क्या इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है। तो इसके अंदर देख पा रहे होंगे कि yoga instructor, yoga teacher and yoga therapist, इन सभी का आपको स्पेशलाइजेशन कराया जाता है, यानी कि इन सभी टॉपिक के बारे में आपको स्टडी कराई जाती है। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि ड्यूरेशन ऑफ द कोर्स, यानी कि बीएससी इन योगा कोर्स की क्या ड्यूरेशन है, यानी bachelor of science योगा। तो दोस्तों there will be two intake of this calendar year, यानी कि इस साल में दो बार इसकी admission निकलते हैं, यानी दो बार इसके लिए आप admission के रजिस्ट्रेशन होते हैं। तो दोस्तों होते हैं जुलाई एंड जनवरी, यानी जनवरी और जुलाई में इसका admission स्टार्ट होता है, यानी नया बैच स्टार्ट होता है first of January and July. ठीक है दोस्तों, तो इस कोर्स की जो दोस्तों ड्यूरेशन है वो है minimum three years and maximum six year, यानी आप कम से कम तीन साल में इस कोर्स को कर सकते हैं और अधिक से अधिक छः साल में आप इस कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। Admission एंड एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें दोस्तों, तो मिनिमम आपके ट्वेल्थ क्लास आपने पास आउट की हो और उसमें आपके फोर्टी परसेंट मार्क्स होने ज़रूरी हैं। ठीक है दोस्तों, तो यानी आपके फोर्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए किसी भी आपने, अ, बोर्ड से की हो ट्वेल्थ क्लास। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा दोस्तों म-, एक कंपलसरी है कि आपने वाई आई सी कोर्स किया हो S-VYASA से या VYASA UNIVERSITY से। यहाँ आप देख पा रहे होंगे the candidate should be complete yoga instructor course Y I C course from S-VYASA और व्यासा।
ये आपको करना दोस्तों कंपलसरी है। उसके बाद ही आप यहाँ पर S-VYASA UNIVERSITY के अंदर किसी भी कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वो तभी आप कर सकते हैं दोस्तों जब आपने वाई आई सी कोर्स किया हो। यहाँ पर दोस्तों वाई आई सी कोर्स जो आपको प्रोवाइड करा जाता है वो वन मंथ का भी है, टू मंथ भी है, थ्री मंथ भी है। और दोस्तों अगर आप डिस्टेंस से करना चाहते हैं तो सिक्स से लेके वन ईयर तक का भी आपको यहाँ कोर्स प्रोवाइड किया जाता है वाई आई सी। तो दोस्तों S-VYASA UNIVERSITY के अंदर ये काफ़ी अच्छा एक आपके लिए मौका है। अब अगर हम बात करें दोस्तों इसकी फीस स्ट्रक्चर के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर के लिए मैं आपको दूसरे टैब पे ले जाता हूँ जहाँ पर इसकी पूरी डिटेल दी गई है, जहाँ पर आपको दोस्तों सभी कोर्सेज की पूरी की पूरी फीस डिटेल, क्या उसका पूरा प्रोसेस है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इसमें आपकी registration fees, tuition fees, other fees जो वन टाइम है। यहाँ पर दोस्तों जो ट्यूशन फीस होती है वो पर सेमेस्टर या ईयर है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर फीस के बारे में बताया गया कि आपकी फर्स्ट सेमेस्टर कितनी फीस है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर टोटल फीस भी आपकी दी गई है। तो जैसे कि हम बात कर रहे हैं बीएससी योगा के बारे में, तो दोस्तों one thousand registration fees, seven thousand tuition fees पर सेमेस्टर या ईयर, fourteen thousand five hundred other fees जो वन टाइम है। फर्स्ट सेमेस्टर की जो फीस है वो है twenty two thousand five hundred और टोटल हो जाती है आपकी fifty seven thousand five hundred total fees है दोस्तों इसकी। इसके अलावा दोस्तों अदर को फीस फॉर वाई आई सी, यानी वाई आई सी कोर्स की जो फीस है दोस्तों उसमें लाइब्रेरी फीस, ये सभी फीस ऐड होती है। और जो अदर कोर्सेज जैसे हमारा बीएससी इन योगा है उसके अंदर आपके library fees, examination fees and study material fees, ये तीनों फीस भी आपको एडिशनल देनी होगी, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा अब हम वापस आते हैं इस स्टेप पर और इसके अलावा इसका अप्लाई प्रोसेस देखते हैं किस तरह से हम इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और क्या-क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे इसके रजिस्ट्रेशन फॉर्म के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपके पास पासपोर्ट साइज फोटो हो, दो फोटो आपके पास होने चाहिए। टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के आपके पास मार्कशीट होने चाहिए। अगर आपने इससे पहले बैचलर, मास्टर या कोई सा भी कोर्स किया है तो उसकी भी मार्कशीट आप लगा सकते हैं, but eligibility criteria twelfth class तक है तो आप ट्वेल्थ क्लास तक ही इसमें डॉक्यूमेंट लगा सकते हैं। बट अगर आपने बैचलर या मास्टर किया तो आपको एडमिशन के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसके अलावा दोस्तों कंपलसरी है योगा इंस्ट्रक्टर कोर्स, या फिर इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेशन कोर्स है उसके अलावा तो आप उसको भी यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये है इसके अंदर। या फिर दोस्तों कुछ स्टूडेंट जो कि वाई आई सी कोर्स को कर रहे हैं, क्योंकि वन मंथ का भी ये कोर्स होता है, टू मंथ का भी है और थ्री, सिक्स एंड वन ईयर का है, तो अगर आप उसको कर रहे हैं, आप पर्सिंग है वाई आई सी कोर्स के, तो यहाँ पे आपका दे रखा है कि आप इसकी रिसिप्ट जो फीस पेमेंट की है वो भी आप इसमें लगा कर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
ठीक है दोस्तों, उसके अलावा आपका Aadhaar card, voter ID card, PAN card, driving licence, passport size अगर है आपके पास पासपोर्ट, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना ज़रूरी है। उसके अलावा अगर आप फिजिकली कोई हैंडीकैप है तो उसका आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, वरना आपको मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट होना आपके लिए कंपलसरी है। ठीक है दोस्तों, और इसके अलावा जो भी पूरी डिटेल है वहाँ पे दी गई है, इसको आप अच्छे से पढ़ लेना। मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, उसके थ्रू आप इसको देख लेना। अब हम बात करते हैं कि एप्लीकेशन लास्ट डेट। जैसे कि आप जानते होंगे दोस्तों, जनवरी और जुलाई में इसका नया सेशन स्टार्ट होता है, तो उससे पहले दोस्तों दिसंबर 15 से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाते हैं और 25 दिसंबर तक आपका एडमिशन के रजिस्ट्रेशन होते हैं और उससे पहले आपको वहाँ रजिस्ट्रेशन फीस भी आपको जमा करनी है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे दे रखा है no application will be accepted after first of January और जुलाई। ठीक है दोस्तों, और उसके अलावा अगर उससे पहले आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं, आपका पूरा प्रोसेस हो जाता है, बस आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाता है, डॉक्यूमेंट आपके कम रह जाते हैं, तो वहाँ पे आपका जो है फॉर्म वो रिजेक्ट भी हो सकता है। ठीक है दोस्तों, वहाँ पे भी ये इतनी सारी इन्फॉर्मेशन जो आपको दी गई है इसको आपको अच्छे से पढ़ लेना होगा अगर आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है। उसके अलावा दोस्तों कोर्स की फीस पेमेंट का क्या पूरा प्रोसेस है, पेमेंट ऑप्शन की तरफ चलते हैं हम दोस्तों। आपकी क्या पेमेंट ऑप्शन है यहाँ पे, तो दोस्तों इन्होंने दे रखा है यहाँ पर कि नो कैश और चेक पेमेंट आप ओनली ऑनलाइन कर सकते हैं, प्रेफरेंस थ्रू ईपीआर ऑनलाइन के। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा आपका फूड और रहने का जो पूरा का चार्जेस है उसके बारे में आपको बताया गया है कि फीस स्ट्रक्चर 2000 पर वीक। और उसके अलावा दोस्तों स्टे का जो चार्ज है which is subject to change from time to time, आप चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप सिंगल रहना चाहते हैं, आप डबल रहना चाहते हैं, ट्रिपल, ये तीन आपको ऑप्शन मिल जाते हैं वहाँ पर रहने के लिए। ठीक है दोस्तों, ये अलग नोट्स है दोस्तों, अगर आपको एडमिशन के लिए अप्लाई करना है तो आप इनको एक बार देख लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको इसके लिंक मिल ही जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर आप सिलेबस देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं बीएससी सिलेबस के लिए। यहाँ पर आपको पूरा बता दिया जाएगा कि क्या इसमें सिलेबस रहेंगे, क्या उनका पूरा का पूरा और क्या क्या सब्जेक्टिव है इसके अंदर, सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाएंगे। स्कीम ऑफ टीचिंग के बारे में भी दोस्तों उन्होंने बता रखा है कि क्या आपको टीचिंग किस स्कीम से पढ़ाई जाएगी, कितने कितने हावर की आपकी क्लास रहेगी और कितने कितने नंबर का आपका थ्योरिकल एग्जाम होगा और कौन कौन से एलिजिबिलिटी फॉर पासिंग के बारे में बताया गया दोस्तों, कितनी है, 50% मार्क्स आपके वो लाने इसके अंदर कंपलसरी है तो ये आप पास होंगे, इसके बारे में भी इसमें बता रखा है दोस्तों।
और यहाँ पे promotion and eligibility for the examination. दोस्तों ये जो कोर्स है बीएससी इन योगा, इसमें आपको दोस्तों इस कोर्स को कराया जाता है। और उसके बाद यहाँ पे दोस्तों मैंने एप्लीकेशन पे जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पर आपका अप्लाई करने के लिए प्रोसेस आया, वो भी मेरे को आपको बताना था। तो यहाँ से सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन न्यू स्टूडेंट करेंगे और उसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन आईडी और पासवर्ड जो आपको मेल आईडी पे या आपको मोबाइल नंबर के थ्रू मिल जाएगी, आपको यहाँ डालनी होगी। और उसके बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म सामने आएगा और उसके बाद आप एप्लीकेशन फॉर्म पर अप्लाई कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आपको पूरा का पूरा यहाँ पे लिंक मिल जाएगा इन सभी S-VYASA UNIVERSITY की ऑफिशियल वेबसाइट का, बीएससी इन योगा की इस पोर्टल का या इस टैब का मैं आपको लिंक दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक आप सभी स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। Thank you.